हेलो दोस्तों, मेरा नाम है KanchanShukla। एक छोटी सी कहानी मैं आपको सुनाऊंगी। एक बार की बात है, एक किसान होता है और वो दूध से दही और मक्खन बनाने का काम करता है और वही दही और मक्खन शहर ले जाकर वो बेच देता है और उसी से उसका घर परिवार चल रहा होता है। तो एक दिन उसकी बीवी ऐसे ही मक्खन बना रही थी और मक्खन मक्खन को जो है पेड़े के रूप में वो बना रही थी, गोल गोल। तो और वो पेड़े जो थे, मक्खन के पेड़े जो थे, वो सारे ए, उनका वज़न जो था वो एक किलो था। तो सारे पेड़े वो तैयार करती है मक्खन और दही जो है सब देती है और किसान जो है शहर लेकर चला जाता है। हमेशा की तरह दुकान पे जाता है और दुकानदार को सारी चीज़ें दे देता है। उसके बदले अपने घर का राशन पानी, शक्कर और तेल और नमक और जो मसाले वगैरह वो सब लेके अपने घर चलाता है। फिर उसके बाद दुकानदार जो है वो, वो जो पेड़े होते हैं उनको फ्रीज़र में रख रहा होता है। तो पता नहीं उसके मन में आता है उसको तोल कर देखते हैं। तो पेड़े को तोलता है तो किसान ने बताया था सारे एक किलो हैं, तो वो तोलता है तो वो 900 ग्राम के निकलता है एक पेड़ा। तो धीरे धीरे वो सारे पेड़े तोलने लगता है तो सारे 900 ग्राम के निकलते हैं। अब उसको बहुत ख़राब लगता है, खैर वो रख लेता है। उसके बाद अगली बार जब किसान आता है उसकी दुकान पे, जैसे ही दुकान मतलब दुकान में किसान घुसने लगता है और दुकानदार जो उसको देखता है और वहीं से चिल्लाने, तुम मत घुसो मेरी दुकान में और तुम बहुत धोखेबाज हो और तुमने जो है सारे पेड़े मुझे एक किलो बताकर और 900 ग्राम के मैंने तोले थे, 900 ग्राम के निकले हैं, तुम धोखेबाज हो, तुमसे मैं कोई भी कारोबार कोई व्यापार नहीं करूँगा और जहाँ भी जा तुम्हारा जहाँ मन करे वहाँ जाओ, मुझे तुम्हारे साथ कोई व्यापार नहीं करना है। किसान सुनता है और हाथ जोड़कर विनम्रता से दुकानदार से कहता है कि आप मुझसे नाराज़ मत होइए, मैं तो बहुत गरीब हूँ, बहुत गरीब हूँ, मेरे पास मेरी कहाँ हैसियत है कि मैं इस तरीके का काम करूँ और मेरा तो मेरे पास तो तौलने के लिए बाट भी नहीं है। मैं तो जो आपसे शक्कर लेके जाता हूँ उसी को उसी उसी को तराजू के एक पलड़े में रख देता हूँ और दूसरे पलड़े में मैं वो पेड़ा रखता हूँ, उसी के तो उसी के वज़न के बर शक्कर के वज़न के बराबर ही मैं आपको पेड़ा लेकर आता हूँ। तो हो सकता है आपके शक्कर ही आपकी 900 ग्राम की हो। अब जो है दुकानदार को एकदम से देखता सुनता है ये वाली बात और उसको बहुत शर्म महसूस होती है और शर्म से इधर उधर देखने लगता है। तो कहानी का मतलब सार यही है कि जैसा हम दूसरों को देते हैं वैसे ही हमको लौट कर मिलता है, चाहे वो इज्जत हो, चाहे सम्मान हो और चाहे धोखा हो। तो ज़िंदगी में हमेशा अगर हम या दुकान या मतलब कोई नहीं देख रहा है तो भगवान ज़रूर देखते हैं, ईश्वर ज़रूर देख रहा होता है। इसलिए सामने वाले के साथ वैसा ही करिए जैसा आप चाहते हैं, वरना सब कुछ सूद समेत वापस हमको ज़रूर मिलता है, कभी ना कभी ज़रूर वापस मिलेगा। तो बस ऐसे ही हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और कहानियाँ सुनते रहिए। और अगर आपको कहानियाँ पसंद आती हैं तो कमेंट करिए, लाइक करिए और सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए। मिलते हैं अगली नई कहानी में।